Hello friends, welcome to my channel. आज हम लोग डिस्कस करेंगे Optimal Page Replacement Algorithm. ठीक है, इससे पहले हम लोग फीफो देख चुके हैं कि फीफो एल्गोरिथम क्या होता है। उसके बाद हम लोग देखेंगे फीफो में जो ब्लैडी एनोमली होता है उसके बारे में डिस्कस कर चुके हैं। अब इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कि Optimal Page Replacement Algorithm क्या होता है। ठीक है, तो Optimal Page Replacement में हम लोग क्या करते हैं कि replace the page which is not used in longest period of time in future. जो फ्यूचर में सबसे बाद में यूज होगा फ्रेम, उसको हम लोग क्या करेंगे, रिप्लेस करेंगे। मतलब जो पेज फ्यूचर में सबसे लास्ट में यूज होने वाला होगा उसको क्या कर देंगे, रिप्लेस कर देंगे। ठीक है, तो हम लोग Example से समझेंगे। रेफरेंस स्ट्रिंग गिवन है, मतलब सीपीयू का ऑर्डर गिवन है कि सीपीयू कैसे प्रोसेस को डिमांड कर रहा है। ठीक है, इसमें हम लोग का गिवन है, मान लिया कि पेज फ्रेम जो गिवन है क्वेश्चन में, पेज फ्रेम जो है वह फोर है। ठीक है, तो हम लोग मेन मेमोरी में डिनोट कर देते हैं फ्रेम को, ये एफ वन है, एफ टू है, एफ थ्री है, एफ फोर है। ठीक है, तो सीपीयू जो मेरा डिमांड कर रहा है वह सेवन पेज को डिमांड कर रहा है। ठीक है, मेरा तो यहाँ मेन मेमोरी खाली है, सारा फ्रेम खाली है, तो सेवन क्या आ जाएगा, एफ वन में आ जाएगा सेवन। सेवन क्या मेन मेमोरी में प्रेजेंट था? नहीं, एब्सेंट था। तो जो सीपीयू डिमांड करता है प्रो पेज को, ठीक है, अगर वह पेज मेन मेमोरी में प्रेजेंट नहीं है, इसका मतलब क्या हुआ, तो पेज फॉल्ट हुआ। ठीक है, नेक्स्ट सीपीयू डिमांड कर रहा है जीरो, जीरो मेरा मेन, मेन मेमोरी में है नहीं है, तो जीरो आ जाएगा क्या फ्रेम नंबर टू में, सेवन, ये भी मेरा क्या है, पेज फॉल्ट है। नेक्स्ट सीपीयू डिमांड कर रहा है वन को, वन मेरा मेन मेमोरी में प्रेजेंट है नहीं, तो वन आ जाएगा फ्रेम नंबर थ्री में, क्योंकि पूरा खाली है। ठीक है, अब वन मेरा क्या है, मेन मेमोरी में प्रेजेंट नहीं था, एब्सेंट था, इसीलिए इसका क्या हुआ, पेज फॉल्ट हुआ। ठीक है, नेक्स्ट सीपीयू डिमांड कर रहा है टू को, क्या टू मेरा मेन मेमोरी में प्रेजेंट है? नहीं, तो इसको क्या करेंगे, फ्रेम नंबर फोर में डाल देंगे, क्योंकि फ्रेम नंबर फोर क्या है, खाली है, तो टू आ जाएगा यहाँ, one zero seven seven. Main memory में प्रेजेंट नहीं था टू, इसका मतलब क्या हुआ, पेज फॉल्ट हुआ। ठीक है, नेक्स्ट सीपीयू डिमांड कर रहा है जीरो, जीरो मेरा मेन मेमोरी में प्रेजेंट है, है, इसका मतलब क्या हुआ, पेज हिट हुआ। और जब पेज हिट हो, हिट होता है तो क्या करते हैं, सेम टू सेम हम लोग क्या कर देते हैं, लिख देते हैं, राइट डाउन कर देते हैं, टू वन जीरो सेवन, ये क्या हो गया, हिट हो गया।
जो पेज सीपीयू डिमांड कर रहा था वह पेज अगर मेन मेमोरी में प्रेजेंट है, इसका मतलब हुआ हुआ पेज हिट हुआ। और जब पेज हिट होता है तो हम लोग क्या करते हैं, मेन मेमोरी में सेम टू सेम उसको फ्रेम में लिख देते हैं, ठीक है। नेक्स्ट, सीपीयू डिमांड कर रहा है थ्री को, थ्री मेरा मेन मेमोरी में प्रेजेंट है? नहीं है, कोई भी फ्रेम में मेरा थ्री प्रेजेंट नहीं है। अब मेरा क्या हुआ, पेज फ्रेम भी भर चुका है, चारों मेरा क्या है, पेज फ्रेम भर चुका है। अब थ्री को हम किस किस पोजीशन पे रखेंगे, इसी के लिए हम लगाते हैं Optimal Page Replacement. तो ऑप्टिकल Page Replacement Algorithm क्या बोलता है कि हम लोग फ्यूचर में देखेंगे जो सबसे दूर होगा थ्री से, जो मेन मेमोरी में पेज प्रेजेंट है उसको हम लोग रिप्लेस कर देंगे। इसका मतलब थ्री के हम लोग उसके बाद हम लोग फ्यूचर में देखेंगे, ठीक है, जो थ्री से सबसे दूर होगा पेज उसको हम लोग रिप्लेस कर देंगे फ्यूचर में, ठीक है। तो देखिए थ्री से जस्ट निकट कौन है, जीरो, जीरो तो निकट में है जिसको हम रिप्लेस नहीं करेंगे, फोर तो इसमें है नहीं, फिर टू, जीरो के बाद क्या है, टू प्रेजेंट है, इसको भी रिप्लेस नहीं करेंगे, थ्री है, थ्री नहीं है, जीरो, जीरो तो है, थ्री, टू, टू है, उसके बाद वन है, ठीक है, फिर टू है, जीरो है, वन है, सेवन है। सेवन क्या है, थ्री से सबसे दूर क्या है, सेवन, फ्यूचर में बहुत ज़्यादा दूर पे है, तो हम लोग क्या करेंगे, सेवन के जगह पे हम लोग क्या करेंगे, थ्री को रिप्लेस कर देंगे, ठीक है। तो सेवन की जगह पे क्या आ जाएगा, थ्री। क्या थ्री मेरा मेन मेमोरी में प्रेजेंट था, नहीं था, इसका मतलब क्या हुआ, पेज फॉल्ट हुआ। फिर सेम टू सेम लिख दो। क्या किया इसमें, मेरा पेज फ्रेम भरा हुआ था, तो optical optimal page replacement algorithm बोलता है कि जिस पेज पे हम लोग है थ्री पे, थ्री डिमांड कर रहा है, तो थ्री का हम फ्यूचर में देखेंगे, जो पेज सबसे लास्ट में यूज हो, यूज आएगा, डिमांड आएगा उसका, उसको हम लोग रिप्लेस कर देंगे। सबसे दूर कौन था, सेवन था, तो सेवन को रिप्लेस कर दिए, उसके जगह पर क्या आ गया, थ्री, ठीक है। नेक्स्ट, सीपीयू डिमांड कर रहा है जीरो को, जीरो प्रेजेंट है मेन मेमोरी में है, इसका मतलब क्या हुआ, पेज हिट हुआ, जीरो से क्या हुआ, मेरा पेज हिट हुआ, तो सेम टू सेम लिख देंगे टू वन जीरो थ्री, ठीक है। नेक्स्ट, सीपीयू डिमांड कर रहा है फोर को, फोर मेरा मेन मेमोरी में प्रेजेंट है, नहीं है, तो क्या करेंगे, तो फोर पोजीशन से हम लोग क्या देखेंगे, फ्यूचर में देखेंगे कि सबसे लास्ट में सबसे दूर कौन सा पेज है, उसको हम लोग रिप्लेस कर देंगे फ्यूचर में। तो फोर से देखेंगे, फोर के निकट क्या है, टू है, टू तो नज़दीके है, फिर थ्री है, फिर जीरो है, टू थ्री जीरो आ गया। सबसे दूर कौन सा है, वन है, फोर पोजीशन से, ठीक है। सबसे लास्ट में कौन आएगा, डिमांड होगा सिर्फ प्रोसेस का, पेज का, वन का, इसलिए क्या करेंगे हम लोग वन को रिप्लेस कर देंगे किससे, फोर से, सेम टू सेम लिख देंगे। ये मेरा क्या है, पेज फॉल्ट है, ठीक है। नेक्स्ट टू, सीपीयू डिमांड कर रहा है टू को, टू मेरा मेन मेमोरी में प्रेजेंट है, है, इसका मतलब क्या हुआ, पेज हिट हुआ।
सेम टू सेम ले आएगा। पेज हिट होता है होता है तो क्या करते हैं, सेम टू सेम लिख देते हैं, ठीक है। नेक्स्ट सीपीयू डिमांड कर रहा है थ्री का, थ्री मेरा मेन मेमोरी में प्रेजेंट है, है, इसका मतलब क्या हुआ, फिर पेज हिट हुआ थ्री जीरो फोर टू, ठीक है। नेक्स्ट सीपीयू डिमांड कर रहा है जीरो, जीरो मेरा मेन मेमोरी में है, यस, फिर पेज हिट हुआ। जब पेज हिट होता है क्या करते हैं हम लोग, सेम टू सेम लिखते हैं two four zero three. Next CPU demand कर रहा है थ्री को, क्या थ्री मेरा मेन मेमोरी में प्रेजेंट है, है, इसका मतलब क्या हुआ, पेज हिट हुआ फिर टू फोर जीरो थ्री, ठीक है। नेक्स्ट सीपीयू डिमांड कर रहा है टू को, टू मेरा मेन मेमोरी में है, है, इसका मतलब क्या हुआ, फिर पेज हिट हुआ, सेम टू सेम लिखेंगे two four zero three. Next CPU demand कर रहा है वन को, क्या वन मेरा मेन मेमोरी में प्रेजेंट है, नहीं, तो किस पेज फ्रेम को रिप्लेस करेंगे, तो वन से हम लोग फिर, फिर हम लोग फ्यूचर में देखेंगे कि सबसे दूर कौन है वन से, कौन सा पेज इसमें से, कौन सा पेज फ्रेम। तो वन के लिए लिखेंगे तो टू तो मेरा नज़दीक है, जीरो भी है, ठीक है, फोर, फोर नहीं है ना थ्री, इसका मतलब हुआ वन से टू जीरो तो है लेकिन फोर थ्री जो है मेरा फ्यूचर में प्रेजेंटे नहीं है, ठीक है। सी पी यू फोर मतलब पेज जो मेरा फोर है फ्रेम नंबर थ्री और फ्रेम नंबर वन में फोर एंड थ्री, वह मेरा सी पी यू का डिमांड आएगा ही नहीं, प्रेजेंट ही नहीं है। इसका मतलब हम फोर को भी रिप्लेस कर सकते हैं, थ्री को भी कर सकते हैं, दोनों की जगह पर हम रख सकते हैं। तो आपके चॉइस के अनुसार हम लोग क्या करते हैं, फोर को रिप्लेस कर देते हैं, किससे, वन से, ठीक है, जीरो थ्री। मेरा क्या है, पेज फॉल्ट है क्योंकि मेन मेमोरी में प्रेजेंट नहीं था। यहाँ पे मेरा क्या हो गया था, हम फोर को भी रिप्लेस कर सकते थे, थ्री को भी, क्योंकि फ्यूचर में उसका डिमांड ही नहीं है। प्रोसेस क्या होता है वो मेरा पेज डिमांड ही नहीं आएगा, उसी के लिए क्या करेंगे हम फोर चाहे थ्री को अपना चॉइस के अनुसार आप रिप्लेस कर सकते हैं, ठीक है। हम लोग फोर के रिप्लेस कर दिए। नेक्स्ट सीपीयू डिमांड कर रहा है टू को, टू मेरा मेन मेमोरी में प्रेजेंट है, है, इसका मतलब पेज हिट हुआ two one zero three, same to same लिखेंगे, पेज हिट, ठीक है। नेक्स्ट सीपीयू डिमांड कर रहा है जीरो, जीरो इसमें प्रेजेंट है मेन मेमोरी में, यस, इसका मतलब क्या हुआ, पेज हिट हुआ टू वन जीरो थ्री, ठीक है। नेक्स्ट वन, वन प्रेजेंट है, यस, इसका मतलब ये भी पेज हिट हुआ टू वन जीरो थ्री। जब पेज हिट होता है ना तो सेम टू सेम लिखते जाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट सीपीयू डिमांड कर रहा है सेवन, सेवन मेरा मेन मेमोरी में प्रेजेंट है, नहीं है, तो कौन सा फ्रेम में रखेंगे इसको, तो इससे हम लोग फ्यूचर देखेंगे कि सेवन से दूर सबसे कौन सा पेज फ्रेम है। ठीक है, सेवन से नज़दीक क्या जीरो, फिर वन है, उसके बाद क्या है टू और थ्री है, फ्यूचर में है ही नहीं, तो टू और थ्री में से हम लोग कोई किसी को भी रिप्लेस कर सकते हैं। तो अपना चॉइस के अनुसार चेंज कर सकते हैं। हम टू के जगह पे क्या करते हैं, सेवन को रिप्लेस कर दे सकते हैं। ठीक है, सेवन वन जीरो थ्री मैंने क्या पेज फॉल्ट है। आप थ्री को भी रिप्लेस कर सकते थे आप अपना चॉइस के अनुसार, क्योंकि फ्यूचर में इसका डिमांड अति डिमांड है ही नहीं टू थ्री का। ठीक है, नेक्स्ट सीपीयू डिमांड कर रहा है जीरो, जीरो में ना मेन मेमोरी प्रेजेंट है, है, इसका मतलब क्या हुआ, पेज हिट हुआ, मतलब सेम टू सेम लिखेंगे हिट। नेक्स्ट सीपीयू डिमांड कर रहा है वन को, वन मेरा मेन मेमोरी में प्रेजेंट है, है, इसका मतलब क्या हुआ, पेज हिट हुआ सेवन वन जीरो थ्री। ठीक है, अब मेरा कंप्लीट हो गया। अब क्वेश्चन में पूछा जाता है कि पेज फॉल्ट कितना हुआ अगर हुआ, तो हम निकाल लेते हैं पेज फॉल्ट कितना है, one two three four five six seven eight, page fault eight आया। पेज हिट कितना आया, page hit one two three four five six seven eight nine ten eleven twelve. ठीक है, हो गया कंप्लीट। तो Optimal Page Replacement Algorithm में क्या करते हैं हम लोग, फ्यूचर में देखते हैं जो सबसे दूर होगा पेज फ्रेम उसको हम लोग पहले रिप्लेस कर देंगे। ठीक है, अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you for watching.